खेलो फ्रेंड्स, welcome to my channel आज हम blouse की measurement कैसे लेते हैं जिसमे के measurement कैसे लेते हैं तो आप ठीक से measurement लेंगे तो आप की blouse की cutting भी अच्छे से आएगी तो blouse की measurement लेकि blouse की उपर cutting कैसे करनी है यह देखते हैं तो पहले हम इसकी measurement कैसे लेनी है जैसे blouse के उपर measurement कैसे लेते हैं यह देखते हैं तो यहाँ पर हमने फिन का फिंग का प्राबलम आजय्ता है या लंबाई कम जादा हो जाती है, नाई तो यहाँ फिटिंग मेजर्म प्राबलम आजय करोगे तो यह problem का clear हो चाएगा तो यहाद पर हमें क्या करना है जैसे जब भी हम measurement करते हैं ब्लास की measurement करते हैं तो इसे पहले हमें पीछे सी लंबाई लेनी है जब भी हम blouse की लंबाई नापते हैं तो हमें blouse की लंबाई जो है बैक सेट से को यहां भी हमारी साड़ेटैरा in फट्र नापनी है बिससंदों पूरी गालनी है तो таव्मारी लंभाई नकालनी है तो साड़े से वमारी नमबाय आती है उसके बांद यहां भी हमारा नेक है ब्लैक बैक साइड का जो है यह भी हमें इस तरह से लेना है जैसे सीधा लेना है तो हमारा बैक सेड करने जो है यहाँ पर हमारा 18 चाहता है अब क्रॉस में लोगे तो साड़े 18 चाहता है जैसे यहाँ पर हमें सेंटर में लेना है उसके बाद यहाँ पर हमें चेस्ट का नाप निकलना है जैसे चेस्ट का नाप जो है तो यहाँ से यहाँ तक हमारा वन पोर्ट निकलता है फिर यहाँ पर हमारा जो है यहाँ जैसे यहाँ से यहाँ तक करोगे मेजर तो यह हमारा हाफ चेस्ट का हाप निकलता है और इसका ड को चेस्ट का वनफूर्थ लेना है ताकि यह हमें जल्दी समझ में भी आता है और अच्छे से इसका short मद में हमारी ये measurement भी निकलती है जैसे यहाँ पर हमें 40-10 इंच यहाँ पर blouse की measurement आती है हमारी chest का वंदफोर्तों है नेक यूप 1.5 इंच तो इसके आगे आपको 2 या 1.5 इंच लेना है जितना आपका सिलाइ में जैसे नए-ने सिलने वाले होते तो उनको सिलाई में ज़्यादा जाता है तो आपको दो इंच लेना है जैसे आप करते हैं जा सिलाई काम करते हैं तो आप देडी इंच लेंगे तो भी चलता है क्योंकि क्या होता है जो नए सिलने वाले होते हैं उनसे कम ज्यादा हो जाता है या सिलाई में ज्यादा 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 है यहाँ पर सिलाई में ज्यादा जाता है तो वह फिटिंग में प्रॉब्लमा जाता है तो वहाँ पर दो इंच लेंगे तो चलता है लेकिन जो उसके बाद यहाँ पर हमारा फ्रेंट साइड का जो गला है वो लेना है तो फ्रेंट साइड का जो गला है वो है अमारा चेंज यहाँ पर आपको सीधा लेना है नहीं तो क्रॉस में लेंगी तो यह साड़े छे इंच आता है उसके बाद यह जो कटोरी का नाप है तो यह कटोरी का नाप लेना है यहाँ पर हमें जो कटोरी जोइन की हैं यहाँ पर तो यह जो कटोरी का नाप है इस तरह से लेते हैं यह आता है हमारा साड़े छे इंच कटोरी का नाप आता है हमारा साड़े छे इंच तो यहाँ पे हमें क्या करना है जैसे यह जो शोल्डर है शोल्डर को आपको आच्छे से रखना है जैसे जो गला होता है हमारा इस तरह से आपको सीधा राउंड शेप में आपको इसको रखना है और हमें शोल्डर का नाप लेना है शोल्डर का नाप पता है हमारा साड़े ग शूंग किया है वह से हमें सीधा स्लीउज का नाप लेना है यहां आता है हमारे आहिए यह के बाद हमें यह जो बॉटम है यह जोपर हैं यह है यह हमारा साघे चेंज तो यहां पे मैं आपको यह मेजर्मेंट कर लिखाए हैं यहाँ पर आपको लंबाई चेस्ट शोल्डर फ्रंट और बैक सेड का नेक यहाँ पर कटोरी का नाप और यह जो है यहाँ पर स्लूज की लंबाई और स्लूज का बाटम और यहाँ पर जो आर्मूल लेते हैं वो चेस्ट की सबसे रहता है यह चेस्ट का नाप भी जैसे जित तो यहां पर आपको यह भी चेस्ट के साफ से रहता है और आरमुल का जो नाप होता है वो भी चेस्ट के साफ से रहता है और फिटिंग जो है तो इसके उपर ही हमें फिटिंग जैसे ब्लाउस के उपर ही हमें फिटिंग करनी पड़ती है नेक जो है नेक में आपको आदा इं करते हैं तो उससे पहले हमें मेजर्मेंट लेनी पड़ती है तो आप मेजर्मेंट टीक से करोगे तो ब्लाउस की कटिंग पे अपकी परफेक्ट आएगी तो यहाँ पे मैंने आपको यह मेजर्मेंट कैसे करनी है कितनी लेनी है यह मैंने आपको दिखाया है तो यह मेजर्मे पेन आपको दिखाई है तो मैं आपको चेस्ट के हिसाफ से हर चेस्ट का मेजरमेंट और उसकी कटिंग मैं आपको इस वीडियो में इस चैनल में आपको दिखाऊंगी तो यह मेजरमेंट का वीडियो जो आपको पसंद आया होगा तो मेरे वीडियो को लाइक करें शेयर करें और हमारी चैनल को सब्सक्राइब करें Thank you for watching this video